नमस्कार, CRIME Tak देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ दीपक सिंह। इस खबर को सुनने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, दिल दहल जाएगा, सहम जाएंगे आप। दरअसल मध्यकाल भारत में आप कहानी अक्सर कहानी सुनते होंगे कि आंख के बदले आंख, हाथ के बदले हाथ। लेकिन जुर्म की दुनिया में अगर आप सुनेंगे कि rape के बदले gang rape जैसी जो बदले की भावना है, उस मानसिकता पर आप क्या कहेंगे या क्या सोचेंगे, तो ये हमारी समाज की अ, समाज की सच्चाई है, क्योंकि इस वारदात के पीछे जो कहानी है उसे सुन आप दहल जाएंगे। दरअसल पूरा जो पूरी जो वारदात है मध्य प्रदेश के रीवा ज़िले की है। आज से ठीक छः महीने पहले एक नाबालिग के साथ rape होता है। नाबालिग का परिवार गरीब था, तो रीवा पुलिस जो थी वहाँ पे उनके पास जाके शिकायत दर्ज करवाते हैं, लेकिन जो पुलिस जांच में आनाकानी करती है या जांच में जैसे लेट लेट लतीफ़ होती है उसमें कार्रवाई में ढीला रवैया अपनाती है। तो यहाँ पे जो लड़की, जिस लड़की के साथ rape हुआ था, जो नाबालिग लड़की थी, उसके थे दो भाई। दोनों भाइयों को लगा कि उनकी बह-, जो उनकी बहन है उसको शायद इंसाफ नहीं मिलेगा, इंसाफ नहीं मिलेगा तो उन्हें लगा कि उन्हें अपने भाई होने का फ़र्ज़ निभाना था। तो छः महीने तक वो इंतज़ार करते हैं कि पुलिस कुछ ना कुछ कार्रवाई करके उस जो आरोपी है उसे सज़ा दिलवाए, लेकिन पुलिस का ढीला रवैया ऐसा कि उस पर कोई कार-, आरोपी जो लड़का था उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। तो होता ही यूँ है कि जो दोनों भाई थे अपने बहन के लिए फ़र्ज़ निभाते निभाते वो कर बैठते हैं गुनाह। गुनाह भी ऐसा उसके लिए प्लानिंग करते हैं। तो दरअसल होता यह है कि जिस, अ, भा-, जिस लड़के ने उनकी बहन का rape किया था वो उसके आसपास के घरों की रेकी करते हैं, देखते हैं कि परिवार वाले कब जाते हैं, परिवार वाले कब बाहर आते हैं। तो ठीक छः महीने बाद दोनों भाइयों को मौका मिला जब देर रात जब जो उनके माता-पिता थे, जो जिस लड़के ने, जो आरोपी था, आरोपी के माँ-बाप थे, वो किसी काम की वजह से रात के नौ बजे घर से बाहर चले जाते हैं और घर पे थी सोलह साल की किशोरी। सोलह साल की जो, जो उसकी बहन थी उसके साथ दोनों भाई मिलके, वही जो पीड़ित के दोनों भाई थे, वो दोनों भाई मिलके उसके साथ करते हैं gang rape. gang rape करने के पीछे एक ही वजह कि उन्हें अपनी बहन का बदला लेना था। तो जैसे ही पूरा मामला सामने आता है तो पूरे रीवा जिले में दहशत फैल जाती है कि एक rape के बदले gang rape जैसी वारदात कहीं ना कहीं हमारे समाज की, सभ्य समाज की ओर साफ इशारा करता है कि ये चीज़ कहीं ना कहीं गलत है और गुनाह की ये जो तरीका है, बदले की ये जो भावना है, ये सरासर गलत है। ज़्यादा जानकारी के लिए देखते रहिए CRIME Tak।